दोस्तों, स्वागत है आप सभी का बिहार समाचार में। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बिहार के टॉप बड़ी न्यूज़ को देखेंगे। दोस्तों, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आप सभी से अनुरोध है कि आप इस वीडियो को एक प्यारा लाइक ज़रूर कर दें और साथ ही हमें नीचे कमेंट करके ज़रूर बताएँ कि आप बिहार के किस ज़िले में रहते हैं। तो चलिए शुरुआत करते हैं आज की पहली और बड़ी खबर से। बिहार में दस हज़ार सर्वे कर्मियों की होगी बहाली, मंत्री ने किया ऐलान, सुस्त अधिकारियों को दी चेतावनी। बिहार में दस हज़ार सर्वे कर्मियों की नियुक्ति होगी, इसकी प्रक्रिया शुरू हो गई है। यह जानकारी राजस्व एवं भूमि सुधार मंत्री आलोक कुमार मेहता ने दी है। वे विभाग के आला अधिकारियों के साथ भूमि सर्वे की मासिक समीक्षा बैठक कर रहे थे। उन्होंने बताया कि सर्वे खत्म होने के बाद इन्हीं कर्मियों से चकबंदी का काम भी लिया जाएगा। फ़िलहाल बिहार के बीस जिलों के उन्नबे अंचलों के चार हज़ार नौ सौ पैंतालीस मौजों में भूमि सर्वेक्षण का काम चल रहा है, जिसके लिए 208 शिविर बनाए गए हैं। इन 4945 मौजों में से 375 मौजों में भूमि सर्वेक्षण का काम पूरा हो चुका है। यह खतियान और नक्शा का अंतिम रूप से प्रकाशन कर दिया जाएगा। अब तक हज़ार से अधिक मौजों गाँवों में प्रारूप प्रकाशन हो चुका है। बिहार के स्कूलों में पचास हज़ार से ज़्यादा गैर शैक्षणिक कर्मचारियों की होगी नियुक्ति, शिक्षा विभाग कर रहा है तैयारी। बिहार के 9,360 माध्यमिक और उच्च माध्यमिक स्कूलों में पचास हज़ार से अधिक गैर शैक्षणिक और तकनीकी कर्मचारियों को भी नियुक्ति होनी है। इसके लिए शिक्षा विभाग द्वारा पद सृजित किए जा रहे हैं। इसकी मंजूरी के लिए शिक्षा विभाग ने प्रस्ताव भी तैयार किया है। शिक्षा विभाग ने इन नॉन टीचिंग स्टाफ की नियुक्ति को लेकर सैद्धांतिक तौर पर निर्णय ले लिया है। पचास हज़ार रिक्तियों में से सबसे अधिक अट्ठाईस हज़ार से अधिक रिक्तियां प्रयोगशाला सहायक के पद पर की जाएगी। जानकारी के मुताबिक प्रयोगशाला सहायकों की पहली बार नियुक्ति की जा रही है। इसके अलावा लाइब्रेरियन के सात हज़ार पाँच सौ उन्नीस पद रिक्त है। दरअसल प्रदेश के नौ हज़ार तीन सौ साठ प्लस टू स्कूलों में केवल अठारह सौ इकतालीस लाइब्रेरियन भी अभी नियुक्त है। शेष स्कूलों में यह पद खाली पड़ा हुआ है। इसके अलावा छह हज़ार चार सौ इक्कीस माध्यमिक स्कूलों में विद्यालय परिचारियों की भी नियुक्ति होगी। बिहार में इस साल औसत से कम होगी मानसून की बारिश, आईएमडी ने जारी किया पूर्वानुमान। बिहार में इस साल दक्षिणी पश्चिमी मानसूनी बारिश औसत से कम होगी। कुछ एक जिलों में ही औसत बारिश संभव है। आईएमडी की तरफ़ से मंगलवार को जारी प्रारंभिक पूर्वानुमान में साफ़ तौर पर बता दिया कि प्रदेश में ऐसा कोई क्षेत्र नहीं है जहां सामान्य या इससे अधिक बारिश होने का पूर्वानुमान है। इधर बिहार में 14-15 अप्रैल से लू चलने की आशंका है। ऐसी स्थिति उसके तीन चार दिनों तक जारी रहेगी। इधर मंगलवार को दक्षिणी बिहार में पारा उनचालीस से 40 डिग्री सेल्सियस के बीच दर्ज किया गया है। नई शिक्षक नियुक्ति नियमावली का विरोध, राजद दफ्तर के बाहर टेट और स्टेट अभ्यर्थियों ने किया हंगामा, कहा सिर्फ़ पेच फंसाना चाहती है सरकार। आखिरकार लंबे समय इंतज़ार के बाद बिहार सरकार ने सोमवार को शिक्षक नियुक्ति के लिए नई नियमावली की मंजूरी दे दी है। बिहार के शिक्षा मंत्री पिछले तीन महीने से ऐलान कर रहे थे कि शिक्षक नियुक्ति की नई नियमावली तैयार है और जल्द ही कैबिनेट से पास होगा। आखिरकार इस नियमावली को कैबिनेट से मंजूरी दे दी गई। नए शिक्षक नियुक्ति नियमावली पर मुहर लगने के बाद टीईटी और एस्टेट अभ्यर्थी सरकार के इस फैसले के खिलाफ सामने आ गए हैं। पटना स्थित राजद कार्यालय के बाहर इन अभ्यर्थियों ने जमकर प्रदर्शन किया और नीतीश तेजस्वी के खिलाफ नारेबाजी की। अभ्यर्थियों ने सरकार पर जमकर हमला बोला, कहा कि नियमावली पर मुहर लगाने के बाद यह बात सामने आई कि बीपीएससी परीक्षा आयोजित करेगी और इस परीक्षा में पास करने वाला ही नियोजित से नियमित शिक्षक बन पाएंगे। उन्होंने सरकारी कर्मी माना जाएगा और हर तरह की सरकारी सुविधाएं दी जाएगी। कैबिनेट में पास हुई इस नियमावली का एस्टेट और टेट अभ्यर्थियों ने कड़ा विरोध किया है। शिक्षक बहाली की इस नई नियमावली को काला फरमान बताया है। अभ्यर्थियों का कहना है कि एस्टेट और टेट प्रतियोगिता परीक्षा थी जिसे हम पास कर चुके हैं, तो फिर से एक बार क्यों प्रतियोगिता परीक्षा ली जाएगी? इसे हर हाल में वापस लेना होगा। यह चाचा भतीजा की सरकार बिहार की जनता को मूर्ख बनाना चाहती है। दलित और गरीब के बच्चों को शिक्षक बनाना नहीं चाहती है, सिर्फ पेज फंसाना चाहती है ताकि कभी भी सरकारी टीचर न बने। बड़ी खबर में देखिए, पटना में कोरोना के सक्रिय मरीजों की संख्या 100 के पार, 24 घंटे में मिले 26 नए मरीज। कोरोना की रफ्तार धीरे धीरे तेज होने लगी है। अन्य जिलों की तुलना में सबसे अधिक पटना में अधिक केस मिल रहे हैं। इस सीजन में सबसे अधिक मंगलवार को जिले में 26 नए कोरोना मरीज मिले हैं। इससे तीन दिन पूर्व सबसे अधिक इक्कीस मामले एक दिन में सामने आए थे। खास बात तो यह कि जिले में सक्रिय मरीजों की संख्या अब एक सौ एक हो गई है। वहीं एक दिन में छह मरीज ठीक भी हुए हैं। चौबीस घंटे में छब्बीस मरीज मिलने से स्वास्थ्य विभाग के अधिकारियों में हड़कंप मच गया है। हालांकि डॉक्टरों का कहना है कि जितने भी मरीज पाए जा रहे हैं उनमें अधिकांश सामान्य है। वहीं civil surgeon doctor Shravan Kumar ने कहा कि अस्पताल में सैनिटाइजर कराने का आदेश दिया गया है। स्वास्थ्य विभाग के अधिकारियों ने लोगों को गाइडलाइन पालन करने की सलाह दी है। तेजस्वी से ईडी ने की आठ घंटे तक की पूछताछ, डिप्टी सीएम का दावा, कोई घोटाला नहीं हुआ। जमीन के बदले नौकरी मामले में प्रवर्तन निदेशालय यानी ईडी ने मंगलवार को बिहार के उप मुख्यमंत्री तेजस्वी यादव से करीब नौ घंटे तक पूछताछ की। ईडी ने केंद्रीय जांच ब्यूरो की एफआईआर के आधार पर उनके खिलाफ धन शोधन निवारण अधिनियम के तहत मामला दर्ज कर उन्हें पूछताछ के लिए तलब किया था। तेजस्वी यादव करीब दस बजकर पैंतालीस मिनट बजे मध्य दिल्ली में संघीय एजेंसी के कार्यालय पहुंचे और वह रात करीब नौ बजे कार्यालय से निकले। इसी दौरान उन्होंने एक घंटे का ब्रेक भी मिला था। पूछताछ के बाद जब तेजस्वी यादव ईडी ऑफिस से बाहर निकले तो उन्हें मीडिया ने घेर लिया। एक सवाल का जवाब देते हुए तेजस्वी ने कहा कि अभी चुनाव का समय है और ये सब चलता रहेगा। उनका एक ही सवाल हर बार रहता है कि घोटाला हुआ है या नहीं, और मैं भी हर बार जवाब देता हूं कि कोई घोटाला नहीं हुआ है। बिहार में 20 अप्रैल से शुरू होगी गेहूं की खरीद, सरकार के सामने टारगेट पूरा करने की चुनौती। बिहार में गेहूं खरीद 20 अप्रैल से शुरू हो रही है। उससे पहले ही व्यापारी ज्यादातर बाजार का भाव देखकर गेहूं खरीदने लगे हैं। खेत से ही व्यापारी गेहूं ले जा रहे हैं, भुगतान में नगद कर रहे हैं। ऐसे में इस बार भी गेहूं खरीद का लक्ष्य पूरा होना मुश्किल दिख रहा है। इस बार सरकार ने 10 लाख मीट्रिक टन गेहूं खरीद का लक्ष्य तय किया है। इक्कीस सौ पंद्रह रुपये प्रति क्विंटल न्यूनतम समर्थन मूल्य तय किया है।
यह पिछले साल से एक सौ दस रुपये ज़्यादा है। बावजूद बाजार भाव इक्कीस सौ से बाईस सौ रुपये के बीच चल रहा है। पुष्ट दाने वाले गेहूं को चौबीस रुपये प्रति क्विंटल तक मिल रहा है। इसी कारण किसान भी पैक्सों की बजाय व्यापारी को ही गेहूं बेच दे रहे हैं। किसानों का कहना है कि बेहतर बाजार भाव मिल रहा है तो पैक्स का इंतजार क्यों करें। इंटर कंपार्टमेंटल सर्विसेज परीक्षा 26 अप्रैल से शेड्यूल हुआ जारी। बिहार बोर्ड ने इंटर कंपार्टमेंटल सर्विसेज परीक्षा 2023 की तिथि जारी कर दी है। कंपार्टमेंटल सर्विसेज परीक्षा 26 अप्रैल से शुरू होगी। हर दिन दो पाले में परीक्षा ली जाएगी। परीक्षा 26 अप्रैल से 8 मई तक चलेगा। पाली पाली सुबह साढ़े नौ बजे से बारह बजकर पैंतालीस मिनट तक चलेगी और दूसरी पाली दो बजे से पाँच बजकर पैंतालीस मिनट तक संचालित की जाएगी। दोनों पाली में परीक्षा के दौरान पंद्रह मिनट का कुल समय दिया जाएगा। इसी दौरान छात्र प्रश्न पत्र पढ़ सकते हैं। इससे पहले बिहार बोर्ड ने प्रायोगिक परीक्षा की तिथि जारी कर दी है। प्रायोगिक परीक्षा 20 से 22 अप्रैल तक ली जाएगी। बिहार में पौने दो करोड़ स्कूली बच्चों में 15 मई तक बांटे जाएगी किताबें। पूरे प्रदेश में स्कूली बच्चों को पाठ्यक्रम पुस्तक देने का अभियान मंगलवार को शुरू हो गया। यह 15 अप्रैल तक चलेगा। इसी दौरान पहले से आठवीं तक के बच्चों को उनके वर्ग की पाठ्य पुस्तकें दी जाएगी। हालांकि पूरे राज्य में स्कूली बच्चे को 15 मई तक किताबें मिलेगी। इसी दौरान पूरे माह पर सभी विद्यालयों में पाठ्य पुस्तक बांटी जाएगी। राज्य सरकार ने पाठ्य पुस्तक वितरण कार्यक्रम को पुस्तक उत्सव का नाम दिया है। देर शाम शिक्षा विभाग के अपर मुख्य सचिव दीपक कुमार सिंह पुस्तक वितरण कर कार्यक्रम के मुख्यालय से मॉनिटरिंग करते रहे। बाढ़ में देखिए यूट्यूबर मनीष कश्यप को सुप्रीम कोर्ट से झटका, बिहार और तमिलनाडु सरकार को नोटिस हुआ जारी। जब देखिए तमिलनाडु में कथित तौर पर बिहारी मजदूरों की पिटाई का फर्जी वीडियो शेयर करने के मामले में आरोपी यूट्यूबर मनीष कश्यप को मंगलवार को भी सुप्रीम कोर्ट से राहत नहीं मिली है। कोर्ट ने इस मामले में किसी प्रकार की राहत देने से तत्काल इनकार कर दिया है। कोर्ट ने मनीष कश्यप के खिलाफ कठोर कार्रवाई को रोकने से भी इनकार कर दिया है। सुनवाई के दौरान कोर्ट ने कहा कि याचिकाकर्ता के खिलाफ कठोर कार्रवाई रोकने का आदेश नहीं दिया जा सकता है। हालांकि दोनों राज्यों में कश्यप के खिलाफ दर्ज केस को क्लब करने के मामले में सुप्रीम कोर्ट ने बिहार और तमिलनाडु पुलिस को नोटिस जारी किया है। 21 अप्रैल को अब इस मामले पर अगली सुनवाई होगी। मनीष का केस जस्टिस कृष्ण मुरारी और जस्टिस संजय करोल की पीठ कोर्ट नंबर तेरह में सुनवाई के लिए सूचीबद्ध किया गया था। घर में देखिए बिहार में जल्द होगी तीन लाख शिक्षकों की बहाली, अच्छी सैलरी के साथ मिलेगी कई सुविधाएं, तेजस्वी ने किया ऐलान। जहाँ देखिए बिहार के डिप्टी सीएम तेजस्वी प्रसाद यादव ने सोमवार को ट्वीट करके कहा कि राज्य में अब बहुत जल्द ही लगभग दो लाख पच्चीस हजार तथा कुल तीन लाख शिक्षकों की नियुक्ति होगी। शिक्षकों को राज्य कर्मी का दर्जा दिया जाएगा, जिसमें आकर्षक वेतन के साथ ही सभी सुविधाएं प्रदान की जाएगी। पूर्व के जो नियोजित शिक्षक है वे भी बीपीएससी के माध्यम से एक परीक्षा पास कर नियमित शिक्षक बन सकते हैं।
बड़ी खबर में देखिए, ईद से पहले नीतीश सरकार ने दी ईदी, 20 को ही मिल जाएगी अप्रैल की सैलरी। जहाँ देखिए, बिहार सरकार के कर्मियों के लिए खुशखबरी है। ईद को देखते हुए अप्रैल माह का वेतन 20 तक देने का निर्देश दिया गया है। वित्त विभाग ने इस संबंध में निर्णय भी लिया है। दरअसल ईद उल फित्र चांद के हिसाब से 21 या 22 अप्रैल को हो सकता है। अल्पसंख्यक समुदाय के इस पर्व को देखते हुए सरकार ने सभी कर्मचारियों और पदाधिकारियों को अप्रैल 2023 माह का वेतन 20 अप्रैल तक देने का निर्देश दिया है। इसके लिए वेतन संबंधित विपत्र 20 अप्रैल तक कोषागारों में प्रस्तुत करने और कोषागार पदाधिकारी द्वारा उसी दिन से ही उसे पारित कराने का फैसला लिया गया है। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि मार्च 2022 में नीतीश सरकार ने सरकारी दफ्तरों में काम करने वाले मुस्लिम कर्मचारियों को बड़ा तोहफा दिया था। रमजान के महीने में मुस्लिम कर्मी एक घंटे पहले कार्यालय आ सकते हैं और एक घंटे पहले कार्यालय से घर जा सकते हैं। छात्र छात्राओं को बकाया प्रोत्साहन राशि जल्द मिलेगी, देरी पर सीएम नीतीश कुमार ने जताई नाराजगी। जहाँ देखिए, चार साल और पाँच साल पहले मैट्रिक और इंटर प्रथम श्रेणी से उत्तीर्ण छात्र छात्राओं को अभी तक प्रोत्साहन राशि नहीं मिलने की शिकायत पर मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने अपने प्रधान सचिव और राज्य के मुख्य सचिव को तलब किया। मुख्यमंत्री ने दोनों को निर्देश दिया कि सभी बकाया प्रोत्साहन राशि का भुगतान जल्द सुनिश्चित करे। उन्होंने पदाधिकारियों पर नाराजगी व्यक्त की कि अभी तक बकाया क्यों है, जबकि समाधान यात्रा के दौरान भी हमने सभी जिलों में इस संबंध में स्पष्ट निर्देश दिया था। बता दें कि जनता के दरबार में मुख्यमंत्री कार्यक्रम में विभिन्न जिलों से आए कई विद्यार्थियों की शिकायतें सुनने के बाद सीएम ने यह निर्देश दिया है। मुख्य सचिवालय परिसर में आयोजित जनता दरबार में सैंतालीस लोगों ने समस्याएं मुख्यमंत्री के समक्ष रखी और उन्होंने सभी के तत्कालीन समाधान का निर्देश संबंधित विभागों और अधिकारियों को दिया। बिहार के छात्रों को प्रमाण पत्र के लिए नहीं पड़ेगा भटकना, एकेडमिक बैंक में खुद जमा हो जाएंगे सर्टिफिकेट। बिहार के उच्च शिक्षण संस्थानों में अध्ययनरत दस हजार से अधिक विद्यार्थियों ने academic bank of credit programme में रजिस्ट्रेशन करा लिया है। इसमें तीन हजार विद्यार्थी राज्य के विश्वविद्यालयों और अंगीभूत कॉलेजों के हैं। ऐसे विद्यार्थियों के सभी एकेडमिक दस्तावेज मसलन अंक पत्र, सर्टिफिकेट, डिग्री और दूसरे सभी तरह के प्रमाण पत्र स्वतः एकेडमिक बैंक में जमा होते जाएंगे। उन्हें अपनी तरफ से इसमें अब कोई प्रयास नहीं करना होगा। आधिकारिक जानकारी के मुताबिक अगर विद्यार्थी बीच में ही कॉलेज या विश्वविद्यालय बदलकर कहीं और एडमिशन लेना चाहेगा तो उसका नामांकन एकेडमिक बैंक के दस्तावेज से हो जाएगा। उसे किसी तरह की अनापत्ति और शिक्षण संस्थान से किसी दस्तावेज निकलने की जरूरत नहीं होगी। पछुआ से पटना समेत 25 शहरों की बड़ी गर्मी, खगड़िया सबसे गर्म, 40 डिग्री के करीब पहुंचा तापमान। 24 घंटे के दौरान पटना समेत बिहार के 25 शहरों के अधिकतम तापमान में वृद्धि दर्ज की गई है। दोपहर में प्रचंड धूप के बीच पछुआ हवा लू में बदलने की तैयारी में है। विभिन्न शहरों के अधिकतम तापमान में भी दो डिग्री तक की वृद्धि दर्ज की गई है।
रविवार को पटना का अधिकतम तापमान सामान्य से दो डिग्री सेल्सियस ऊपर दर्ज किया गया। यहाँ का अधिकतम तापमान अड़तीस दशमलव आठ डिग्री दर्ज किया गया। वहीं उनचालीस दशमलव पाँच डिग्री के साथ खगड़िया में प्रदेश का सर्वाधिक अधिकतम तापमान दर्ज किया गया। नालंदा में अड़तीस दशमलव तीन डिग्री, गया में सैंतीस दशमलव आठ डिग्री, शेखपुरा में उनचालीस डिग्री, जमुई का अधिकतम तापमान अड़तीस दशमलव एक डिग्री दर्ज किया गया। बता दें कि आने वाले कुछ दिनों के दौरान प्रदेश के कई जिलों में अधिकतम तापमान बढ़ने के आसार है। मौसम विभाग ने पंद्रह अप्रैल से तापमान चालीस डिग्री तक पहुँचने की आशंका जताई है। इस दौरान गर्म हवा लोगों पर कहर बरपा सकती है। आज के लिए बस इतना ही। इसी तरह बिहार के डेली न्यूज़ देखने के लिए आप हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें।